बॉलिवुड की कई फेमस एक्ट्रेसेस के अफेर और लिविंग की खबर उनके फैन्स को भी थी, कुछ ने तो खुल कर अपने रिलेशन्शिप को दुनिया के सामने रखा था, वही कुछ मीडिया की नजरों से बच नहीं सकी थी, खास बात ये था कि इन एक्ट्रेसेस की ज दिक्र करने वाले हैं, जो की शादी से पहले किसी और शक्स के साथ लिविंग रिलेशन्शिप में रह चुकी हैं। विपाशा बासू और जॉन एब्राहम काफी लंबे समय तक साथ थे, दोनों लिविंग में भी रह चुके हैं। विपाशा और जॉन के ब्रेकप की खबर ने हर किसी का दिल तोड़ दिया था, अब दोनों ही अपनी अपनी शादी शुदा जिन्दगी में खुश हैं। लारा दत्ता इन दिनों अपनी शादी शुदा लाइफ में खुश हैं। शादी से पहले लारा ने केली डॉर जी को डेट किया था और दोनों लिविंग में भी रह चुके हैं। शाहिद कपूर और प्रियंका चोपडा के अफेर की खबरे ने भी खुब सुर्ख्या बटोरी थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक जब प्रियंका चोपडा के घर इंकम टैक्स की रेट पड़ी तो दर्वाजा शाहिद कपूर ने खोला। उस दोरानी ये पता चला कि शाहिद और प्रियंका एक दूसरे के साथ लिविंग में रह रहे हैं। अब प्रियंका चोपडा ने निक जोनस से शादी कर ली है। तो वही मिला राजपूत के संग शाहिद कपूर काफी खुश है। नेहा ककर और हिमांश कोली का रिष्टा काफी विवादों में रहा। शादी से पहले नेहा हिमांश के साथ लिविंग में थी और दोनों अक्सर फैंस को कपल गोल्स भी दिया करते थे। बाद में दोनों का ब्रेक अप हो गया। नेहा ककर ने रोहन प्रीज सिंग से शाद के हैं भले ही एक्स कपल लिविंग में रहा हो लेकिन दिपिका और रंबीर के अफ़ेर से ज्यादा इनके ब्रेक अप ने सुर्ख्या बटोरी थी करीना कपूर और शायद कपूर ने भी एक दूसरे गो लंबे समय तक डेट किया था जब वी मेट की शूटिंग के समय ही दोनों का ब्रेक अप हो चुका था लेकिन इससे पहले दोनों काफी टाइम तक लिविंग में रहे थे वेल ये थी ऐसी बॉलिवुड की हसीनाएं जो कि शादी से पहले किसी और शक्स के संग लिविंग रिलेशनशिप में रहे चुकी है लेकिन आज अपनी परसनल लाइफ में बेहदी खुश है इस पर आपको क्या लगता है नीचे कमेंट्स कीजिए